होते हैं। सबसे पहले हम एडिशन को सुन, चुन, चुनते हैं। एडिशन सबसे पहले क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि एक लाइक टर्म है, ये एक अंडर रूट टर्म है, सॉरी, इसको अगर हम अंडर रूट से कर देंगे, जब ये सेम बेस होगा तो क्या होगा, इसका जो कोफिशिएंट होगा वो ऐड हो जाता है, ठीक है, इसका जो कोफिशिएंट होगा ऐड हो जाएगा, जैसे इस तरह से ये, और इसमें कोई चेंज नहीं होता है। क्लियर, ये याद रखिएगा। क्लियर, वन प्लस वन टू, क्योंकि सेम बेस है। यहाँ पर आप देखिए सेम बेस, सेम बेस यहाँ पर मैंने लिख दिया। फिर डिफरेंट बेस में क्या होगा, जैसे मान लिया अंडर रूट ले लिया और अंडर रूट टू ले लिया, ये क्यों ऐड नहीं होंगे, because they are unlike term. Unlike term का मतलब यानी कि अगर यहाँ पर अंडर रूट थ्री होता, यहाँ पर टू फोर फाइव कुछ भी होता, तो it's become a like term, ठीक है, ये ऐड नहीं होंगे, ठीक है, इसको हम एज it is उतार लेते हैं, अंडर रूट थ्री प्लस फोर। ये हमारा एडिशन का केस हो गया। अब जो है हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है नंबर, तो हम क्या करेंगे, जब सेम बेस होगा और इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा तो आंसर थ्री आ जाता है। कैसे थ्री आ जाता है, इसका जो एक्सप्लेनेशन है, we have solve through the exponent. Exponent में क्या होता है, when we remove the under root it's become one by two, ये हो गया। क्लियर। अब ये सेम बेस होगा तो power should be add half and half, three हो गया, यानी कि आंसर थ्री है। अब आपको एक कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना है कि जब अंडर रूट सेम होगा, सेम अंडर रूट वाले नंबर होंगे तो वो उसका वैल्यू जो होता है थ्री आ जाएगा उसी नंबर का। जैसे अंडर रूट फाइव को अंडर रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव आ जाएगा। क्लियर। डिफरेंट रूट होंगे तो क्या होगा, they are come under one roof. All right, fifteen, under root fifteen ये होगा। क्लियर हो गया ये। अब let's take a one more example of this part, three under root five two under root three, three two ज़ा सिक्स अंडर रूट फिफ्टीन, ये हो गया। ये हमारा मल्टीप्लाई भी सेक्शन इसको फॉलो करेगा। क्लियर। एडिशन बता दिया, सब्ट्रैक्शन बता दिया, मल्टीप्लिकेशन में दो तरीके से डिवीज़न दिए गए हैं। अगर दोनों बेस डिफरेंट हैं तो क्या होगा, as it is they are come under one roof. Okay, ये एक ही रूफ में आ जाएंगे। अगर जैसे मान लिया इस तरह का क्वेश्चन दिया under root seven and under root seven, तो इस कंडीशन में क्या होगा, जब ये अंडर रूट डिवाइड करेगा तो ये नीचे आ जाएगा। क्लियर। इसका एक्सप्लेनेशन भी जो है हम एक्सपोनेंट से लेते हैं। जैसे मान लिया कि अंडर रूट सेवन है, रिमूव हटाएंगे, रिमूव करेंगे तो वन बाई टू हो जाएगा, वन है। अब ये क्या है, नीचे जाएगा तो ये क्या होगा, one upon one minus one by two, three sorry two minus one by two क्या होगा, वन बाई टू। अब वन बाई टू की वैल्यू आप जानते ही हो कि अंडर रूट हो जाएगी। ये हो गया क्लियर आपका। अब हम एडिशन से बताया था कि जब हम ब्रैकेट खोलते हैं, ब्रैकेट में दो पॉइंट हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए प्लस है तो ये दो टर्म हो गए, एक टर्म ये हो गया, एक टर्म ये हो गया, ठीक है। तो पहले वाला टर्म इससे मल्टीप्लाई कर जाएगा तो हम इसको नंबरिंग कर देते हैं वन। दूसरे वाला पहले को फिर से दूसरे नंबर से करते हैं, इसको हम बोल देते हैं टू। क्लियर। फिर ये टर्म ख़त्म हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले under root three, under root three, आप पहले हम बता चुके हैं under root three, under root three क्या होता है, थ्री होगा। क्लियर। फिर थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस का साइन लगा दिया, प्लस है सिक्स अंडर रूट थ्री, क्योंकि एक रेशनल नंबर है और एक रेशनल नंबर है, अगर दोनों का मल्टीप्लाई होगा तो एज it is value आ जाएगी। ठीक है। फिर ये टर्म ख़त्म हो गया, प्लस का साइन लगा दिया क्योंकि प्लस है। अब ये जो सेकंड टर्म शुरू हो गया, फर्स्ट टर्म हमारा क्लियर हो गया, फर्स्ट टर्म हमारा क्लियर हो गया, एक बार इससे इससे मल्टीप्लाई कर दिया, एक बार इससे मल्टीप्लाई कर दिया। सेकेंड टर्म शुरुआत करते हैं इससे, ये तीसरे नंबर पे है और फिर ये चौथे नंबर पे है सबसे लास्ट में। Under root two under root three, इसको क्या करेंगे, under root two under root three six हो जाएगा, प्लस का साइन लगाए, दोनों प्लस ही प्लस है, और six under root two. Clear. अब देखते हैं कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट होने वाली बात हो रही है, नहीं, क्योंकि देखिए अंडर रूट थ्री है, इसमें अंडर रूट टू है, वो सॉरी अंडर रूट सिक्स है, अंडर रूट टू है, दीज ऑल आर डिफरेंट, तो इसमें एडिशन नहीं होगा। This is the answer. Clear. अब एक और छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं इसको और एक एक्सप्लेन करने के लिए। ऐसे मान लिया अंडर रूट थ्री है, सॉरी अंडर रूट थ्री बहुत ले चुके हैं, अब अब कुछ नया होना चाहिए। सेवन वाला खुश हो जाएगा अब, ठीक है। अब ये सेवन भाईजान खुश हो गए, थ्री अंडर रूट फाइव, ठीक। जैसे हमने एक करा था, अभी एक वाला टर्म है, ये दोनों टर्म है। इसी तरीके से हमने ये बताने की कोशिश करी है कि इसमें आसानी आपको हो जाएगी। एक मर्तबा इससे कर दो और एक मर्तबा इससे कर दो, ठीक है।
थ्री अंडर रूट सेवन, इसको आप एक मरतबा फिर से देख लीजिएगा, उससे और क्लियर हो जाएगा। सेवन फाइव ज़ा thirty five, they are come under one roof. जब ये निगेटिव वैल्यू होगी तो rationalisation का मतलब क्या होता है, removing, uh, denominator by opposite sign, by taking opposite sign, all right. तो ये under root seven plus under root three, because we are removing the denominator making it rational number, क्योंकि रेशनल इरेशनल है, इरेशनल को रेशनल में चेंज करेंगे। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, सिमिलर वही प्रोसेस पुराना वाला अप्लाई करेंगे, ठीक है। Two under root seven, two under root three. अगर आपको कोई डाउट ना हो तो अंडर रूट टू, वो टू को बाद में डिवाइड कर लीजिएगा। ये क्या है, A plus B, sorry A plus B A minus B, ये किसका फार्मूला है, इस पे हमेशा जनरली यही फार्मूला अप्लाई होगा, A plus B and A minus B, यानी under root seven minus under root three. Clear. We didn't, uh, take him, uh, sorry. अब ये क्वेश्चन समझ में आ गया, ये वाला हो गया, ये अंडर रूट सेवन की वैल्यू क्या हो गई, seven minus three, all right. इसको फा-, फाइनलाइज करें, सेवन माइनस थ्री फोर, ये one by two as it is, इसको पॉइंट लगाएंगे, पॉइंट लगाएंगे नहीं, बस हो गया। हमें क्या करना था, रेशनल नंबर को डिनोमिनेटर से रेशनल नंबर में कन्वर्ट करना था। ये जो है जनरली एट्थ क्लास में भी आपको मिलेगा और नाइन्थ क्लास में भी मिलेगा। ओके, ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट सेक्शन है, ये आपको तैयार करना पड़ेगा। गुड बाय। हमारी वीडियो कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। जो नीडी।